भाई साहब ये update update of the year होने वाला है, बहुत कुछ बदलने वाला है इस अपडेट के साथ में। यस गाइज, आपको एक नया सीट भी मिलने वाला है, आपको एक कार्ड मिलने वाला है जो कि नॉर्मल कार्ड होगा, लेकिन उसमें आपको PIERCE मिलेगा। और शैडोलैंड पे काम हो गया है guys, yes finally shadow land rework हो गया है। अगर आपको डिटेल में देखना है तो मैंने लाइव स्ट्रीम किया है patch notes का, आप यहाँ पे देख सकते हो। बाकी इस वीडियो में मैं आपको समरी में बताने वाला हूँ, जल्दी जल्दी फटाफट बताने वाला हूँ इस अपडेट में क्या कुछ होने वाला है। तो चलो पहले हम सबसे पहले बैड न्यूज़ के साथ में स्टार्ट करते हैं। यस गाइस, छोटा सा एक बैड न्यूज़ भी है, तो पहले हम बैड न्यूज़ देखते हैं, उसके बाद में गुड न्यूज़ पे बात करेंगे। काफ़ी सारा गुड न्यूज़ है गाइज, तो ये सब हम लेक्चर नहीं पढ़ेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे अपने नए कैरेक्टर जो कि है ओमेगा रेड। गाइज इसको इन्होंने जो भी इफेक्ट दिया है इस पे हम बहुत ज़्यादा बात नहीं करेंगे, बट गाइज इसको इन्होंने सिर्फ और सिर्फ टीयर टू पे ही रखा है, मतलब जैसे कि कैसीलेंग, जैसे कि अम्बाकू, तो इसका अभी कोई काम नहीं रह गया। मतलब इसको अगर कोई यूनिफॉर्म मिलेगा भविष्य में तब जाके ये अच्छा होगा और अच्छा पीवीपी कैरेक्टर होगा, क्योंकि इसका जो फोर स्टार पैसिव है एंड टीयर टू पैसिव है वो पीवीपी वाला इफेक्ट के साथ में आता है। तो इसको फ्यूचर में ये लोग पीवीपी कैरेक्टर बनाएंगे। बाकी ये कैरेक्टर आपको फ्री में मिल जाएगा। अभी फिलहाल ये जो टोकन चल रहा है, टोकन शॉप चल रहा है, मतलब टोकन इवेंट चल रहा है, उसमें आपको मिल जाएगा। बाकी उसके बाद में आपको प्रीमियम बायो शॉप से लेना पड़ेगा, यानी कि फिर से प्रीमियम हो जाएगा ये। तो अगर आप ले लेते हो, अगर आप तो अगर आप चाहते हो कि ये कैरेक्टर आपके पास है तो अभी शॉप से इसका बायोमेट्रिक ले लेना और इसको वन स्टार पे छोड़ देना, ठीक है। पूरा बिल्ड मत करना, कोई फायदा नहीं है सेवेंटी करके या फिर लेवल सिक्सटी जो भी होगा, टीयर टू करके कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं गुड न्यूज़ के बारे में। तो भाई साहब बहुत सारे गुड न्यूज़ है। पहले हम बात करेंगे यहाँ पे देखो यूनिफॉर्म्स है, केबल का यूनिफॉर्म बहुत सॉलिड लग रहा है, कैसा होगा इसका डैमेज, कितना अच्छा होगा इसका परफॉर्मेंस, सब कुछ आपको मेरे चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगा। सारे के सारे यूनिफॉर्म का रिव्यू करेंगे, तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लो। ये वाला कैरेक्टर काफ़ी अच्छा लग रहा है, हम थोड़ा बहुत चेंज हुआ है, बट ए बी एक्स के सारे के सारे इफेक्ट आ गए हैं इसके पास, साइलेंस, पैरालिसिस, बॉन। बाकी ए बी एल के लिए इसके पास में स्नेयर है और ये टीयर फोर कैरेक्टर है, तो हम कोई भी इफेक्ट लगा सकते हैं। लाइक फ्रैक्चर चाहिए तो फ्रैक्चर वाला कैरेक्टर लगा लेंगे, या फिर शॉक चाहिए तो शॉक वाला कैरेक्टर लगा लेंगे, मतलब ओडिन वगैरह लगा लेंगे या फिर थॉर लगा लेंगे। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर के बारे में। तो यहाँ पे है स्ट्राइफ, और स्ट्राइफ का यूनिफॉर्म मिलने वाला है पंद्रह सौ क्रिस्टल में, जैसे कि मैंने पहले बोला था कि पंद्रह सौ क्रिस्टल का हो सकता है। तो यस गाइज, इसका यूनिफॉर्म पंद्रह सौ क्रिस्टल में आएगा और ये एक पीवीपी कैरेक्टर बन के आ रहा है, मतलब हाइब्रिड टाइप का, देखने में तो लग रहा है कि हाइब्रिड टाइप का है, बट हाँ इसके थर्ड स्किल में काउंटर अटैक है, आई फ्रेम इग्नोर है और यहाँ पे पेनिट्रेशन है इसके पास। टीयर टू पैसिव में अस्सी परसेंट का पेनिट्रेशन है। और गाइज इसके यूनिफॉर्म के साथ में काफ़ी अच्छा इफेक्ट दिया है इन्होंने। यूनिफॉर्म इफेक्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे है when debuff apply to all ally remove all debuff, मतलब अदर वर्ल्ड बैटल में अब वास्प लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वास्प वैसे भी बहुत कुछ काम नहीं कर पाती थी, तो अब ये काम करेगा, रिमूव ऑल डिबफ ये देगा सारे के सारे कैरेक्टर को। तो यस, अदर वर्ल्ड बैटल में काम आने वाला है। बाकी टाइमलाइन बैटल में कितना अच्छा होगा इसका परफॉर्मेंस आपको देखने के लिए मिल जाएगा मेरे चैनल पे। तो फिर से सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो, मतलब एक ही बार करना है यार, दो बार सब्सक्राइब नहीं होता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं गाइस डोमिनो के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका यूनिफॉर्म आएगा हज़ार पचास का और ये फ्रीली मिल जाती है, मतलब इजीली मिल जाती है। इसका इफेक्ट भी यूनिफॉर्म इफेक्ट काफ़ी अच्छा है, लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो ऑल अटैक इंक्रीज है, चैनी डैमेज इंक्रीज है। बाकी इसका जो थर्ड स्किल है वो पीवीपी के लिए बनाया गया है। यस, पीवीपी मतलब देखो अदर वर्ल्ड बैटल और alliance conquest and timeline battle, तीन गेम मोड है, ठीक है। तो अब ये कौन से गेम मोड में कितना अच्छा काम करेगी ये देखना पड़ेगा। Counter attack, I frame ignore इसके पास में भी है, पेनिट्रेशन इसके पास में भी है चालीस परसेंट का, और इसके पास में एकुमुलेशन भी है, सुपर आर्मर ऑल डिफेंस भी है। कितना अच्छा काम करेगी ये देखना पड़ेगा। बट अगर देखा जाए इसका पूरा का पूरा किट बीस परसेंट का ही इसमें रिकवरी है, थोड़ा और ज़्यादा देना चाहिए था। हालांकि गाइस थर्ड स्किल में आप देख सकते हो रिफ्लेक्ट है, तो एडम वारलॉक को दिक्कत दे सकती है ये। एक जो नया सीटीपी आया है ना उसके साथ में ये काफ़ी तगड़ा काम कर सकती है। अभी उस सीटीपी के बारे में भी बात करेंगे, पहले हम यहाँ पे यूनिफॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। तो गाइस ये थर्ड स्किल से अच्छा काम कर सकती है, कितना अच्छा करेगी, कैसा करेगी, सब कुछ देखना पड़ेगा, तो हम देख के आपको बताएंगे, रिव्यू करेंगे। बाकी यहाँ पे और फोर स्किल एंड फाइव स्किल में बहुत ज़्यादा तगड़ा वाला इफेक्ट नहीं है, बट हाँ यहाँ पे प्रॉक है हंड्रेड परसेंट का फाइव स्किल में, तो डैमेज वगैरह के लिए भी अच्छा काम कर सकती है। बाकी यहाँ पे decrease basic damage taken from enemy by forty percent है, तो डैमेज रिडक्शन है चालीस परसेंट का, तो हाँ ठीक है, पीवीपी में कितना अच्छा काम करेगी ये देखना पड़ेगा। और increase basic damage dealt them by पच्चीस परसेंट, तो डैमेज डेल्ट भी है। एक्सक्लूडेड बॉसेस, तो यहाँ पे स्पेशली पीवीपी के लिए बनाया है ये फाइव स्किल और ये थ्री स्किल, तो हाँ मतलब इसको पीवीपी के लिए ही मान के चलो, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं केबल टीयर फोर स्किल के बारे में। तो हाँ अच्छा लग रहा है, मुझे अच्छा लग रहा है केबल का टीयर फोर स्किल काफ़ी अच्छा है। कितना अच्छा इफेक्टिवली काम करेगा ये देखना पड़ेगा, बट देखने में अच्छा लग रहा है। लाइक इसका अटैक इंक्रीज होगा, इसका टीयर थ्री फास्ट चार्ज होगा पंद्रह परसेंट मोर, तो यस ये रियल में कितना ज़्यादा काम करेगा ये देखना पड़ेगा। बाकी टीयर थ्री स्किल देख लेते हैं स्ट्राइफ का। तो yes guys tier three skill में बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं है, बट हाँ जो भी है ठीक है। कितना डैमेज देगा ये आप एनिमेशन देख सकते हो, ऊपर से बाउंडर आ रहा है और बाउंडर डैमेज देगा, तो कितना तगड़ा डैमेज देगा ये देखना पड़ेगा। बस बटन दबाने की देरी है, टीयर थ्री हो जाएगा हमारा स्ट्राइफ। तो यस देखने के लिए तैयार रहो। बाकी यहाँ पे देख सकते हो डोमिनो एंड वारपेथ को भी अवेकन मिल चुका है। हाँ यूनिफॉर्म नहीं मिला है बट कोई नहीं, यहाँ पे एकदम बेसिक सा है अवेकन स्किल जैसे कि सबका होता है। इसमें आपको स्नेयर मिल जाएगा फॉर ए बी एल। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कौन से कैरेक्टर के पास में स्नेयर नहीं है। लाइक हाँ आई थिंक पोलरिस के पास में स्नेयर एंड फ्रैक्चर दोनों है, तो ठीक है देखते हैं ये कितना यूज में आएगी ए बी एल में। बाकी तो टाइमलाइन बैटल में वगैरह में हम चेक ही करेंगे इसको अदर वर्ल्ड बैटल में।
और यहाँ पे वारपैथ एंड इसका आप देख सकते हो अवेकन स्किल। एंड यस, यहाँ पे देख सकते हो गाइज शैडोलैंड इंप्रूवमेंट। भाई साहब इसको मैं एक एक करके नहीं पढ़ूंगा, मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। देखो वन स्टेज से लेके पंद्रह स्टेज तक आप ऑटो प्ले कर सकते हो, और अगर पंद्रह से ऊपर जाना है तो आपको ये वाला पैक खरीदना पड़ेगा जो कि है शील्ड स्पेशल सपोर्ट। इसके बाद में आपको ऑप्शन मिलेगा बैच क्लियर का, और फिर ऑटो पे लगा सकते हो बैच क्लियर, यानी कि ऑटोमेटिक चलेगा वो, फिर ऑटो प्ले चलेगा, ठीक है। जो लोग खरीदेंगे उनके लिए है। बाकी गाइज ये फिक्स कर दिया है अभी इन्होंने, ये स्टेज पहले ऑप्शन होता था, मतलब ये स्टेज ये स्टेज दो तीन स्टेज आता था। अभी देखो यहाँ पे तेईस चौबीस पच्चीस फिक्स स्टेज है, इसमें से कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपको यही खेलना पड़ेगा। और गाइज इन्होंने डाल दिया है शॉप, शैडो लैंड शॉप। आप यहाँ पे देख सकते हो शैडो लैंड चेस्ट है, डायमेंशन चेस्ट है, यानी कि आपको एक और CTP मिलेगा बिल्कुल फ्री में। मतलब हाँ टोकन लगेगा, शैडो लैंड वाला टोकन लगेगा, और कितना टोकन लगेगा, ग्यारह हज़ार टोकन देना पड़ेगा, तब जाके आपको एक CTP चेस्ट मिलेगा जो कि शैडो लैंड के टोकन से मिलेगा। और ये एक महीने में आप एक ही ले सकते हो। अब देखना है कि शैडो लैंड में कितना ज़्यादा टोकन मिलता है, टोकन इंक्रीज हुआ है या नहीं हुआ है, इसके बारे में इन्होंने कुछ नहीं बताया है। एक कैरेक्टर पे एक टोकन मिलता था अभी तक, अगर ऐसा हुआ तो फिर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन अगर टोकन बढ़ा दिया होगा इन्होंने तो हाँ CTP हम एक दो महीने में तो ले ही पाएंगे। तो यस गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी आप शैडोलैंड चेस्ट भी ले सकते हो, जहाँ से CTP निकलने का चांस रहता है, जहाँ से प्रीमियम कार्ड निकलने का चांस रहता है, तो ये आपको मिल जाएगा हंड्रेड टोकन में। आप अगर गैम्बल करना चाहते हो काइंड ऑफ, या फिर लक आजमाना चाहते हो, तो ये चेस्ट ले लो हंड्रेड टोकन का और ट्राई करो, क्या पता आपको यहीं से CTP मिल जाए या फिर यहाँ से प्रीमियम कार्ड मिल जाए। बाकी अगर आप फिक्स गारंटी के साथ में CTP लेना चाहते हो तो ग्यारह हज़ार टोकन लगेगा। बाकी आपको सिर्फ और सिर्फ छः टाइप का CTP मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है सिक्स टाइप ऑफ CTP, तो सिर्फ छः टाइप का CTP मिलेगा। कौन कौन सा CTP होगा ये अपडेट आने के बाद हम शैडोलैंड के टोकन में जाके, बॉक्स में जाके CTP वाले, उसके बाद में अंदर जाके देखेंगे, ठीक है। अभी यहाँ से नहीं दिख रहा। और इसके बाद में काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट हुआ है शैडोलैंड में, तो ये आने के बाद हम देखेंगे। बाकी जो नेक्स्ट इंप्रूवमेंट हुआ है वो है GBR में। यस गाइज, अभी हम अपना पूरा का पूरा बूस्ट पॉइंट यूज कर सकते हैं, मैक्स ऑलवेज करके रख सकते हैं। हाँ, काफ़ी लोग भूल जाते थे, मैं खुद भूल जाता था। तो अभी आप अगर मैक्स ऑलवेज पे टैप कर दोगे तो जितना भी बूस्ट पॉइंट रहेगा वो ऑटोमेटिक टोटल ले लेगा, ठीक है। तो ऑटोमेटिक मैक्स हो जाएगा, तो आप आराम से खेल सकते हो, बोलने वोलने की टेंशन खत्म हो गई। और हाँ गाइज, ऑटो प्रोग्रेस में भी यहाँ पे इंप्रूवमेंट हुआ है। लाइक जहाँ पे आप स्टोरी मोड वगैरह खेलते हो तो पहले ट्र करके पीछे जाना पड़ता है, वन वन स्टेज में जाओ, उसके बाद में ऑटो प्रोग्रेस लगाना रहता है। बट अभी ऐसा नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पे अगर आप टिक कर देते हो फ्रॉम स्टेज वन, तो डायरेक्ट ऑटोमेटिक वो स्टेज वन से ही खेलना चालू कर देगा और ऑटोमेटिक आपका एट थ्री तक जाएगा। मतलब जिस भी स्टोरी मोड में आप खेल रहे हो ऑटोमेटिक वो वन से स्टार्ट होगा, मतलब शुरू से स्टार्ट होगा और लास्ट तक चला जाएगा। तो ये अच्छी बात हो गई है, थोड़ा सा क्वालिटी ऑफ लाइफ चेंज हो गया है। बाकी गाइज यहाँ पे देख सकते हो NEW CTP आ रहा है एंड रिफोर्जिंग भी आ रहा है साथ में, मतलब तुरंत रिफोर्ज भी कर सकते हो इस CTP को। और ये बहुत ही खतरनाक CTP होने वाला guys for PvE and for PvP both. आप चाहो तो PvP के लिए भी बिल्ड कर सकते हो इस CTP को, आप चाहो तो पीवीई के लिए भी बना सकते हो इस CTP को। हाँ, नॉर्मल वाला यूज करोगे तो ये पीवीपी में ज़्यादा यूजफुल रहेगा। लाइक यहाँ पे देख सकते हो गार्ड ब्रेक मिल रहा है, 90% ऑफ रिकवरी रेट मिल रही है और आपको 10% की रिकवरी मिल रही है when HP is 50% below. और इसके बाद में आपको मिलेगा वाल, जो कि है decrease damage receive by 80%, 80% का डैमेज रिडक्शन मिल जाएगा। जैसे लूना स्नो का टीयर फोर स्किल का डैमेज कम होता चला जाता है धीरे धीरे, यानी कि देखो पहले शुरू में 80% मिलेगा, फिर तीन तीन परसेंट से घटता जाएगा जैसे जैसे आपके कैरेक्टर को हिट मिलेगा। तो यस, यहाँ पे आपका अप टू 60% तक घट जाएगा, मतलब 20% तब भी रहेगा, ठीक है। और अगर आप इसको माइटी कर लेते हो तो आपको दो इफेक्ट मिलेगा। एक तो है वाल जो कि डैमेज रिडक्शन वाला है, यहाँ पे आपको 80% डैमेज रिडक्शन मिलेगा और वो घटता रहेगा। बाकी दूसरा मिलेगा आपको क्लैश, और यहाँ पे आपको मिलेगा increase basic damage by 60%। तो ये पीवीई में भी आप यूज कर सकते हो, मतलब एक कैरेक्टर को अगर हाइब्रिड बिल्ड करना है पीवीपी या फिर पीवीई, तो आप ये वाला इफेक्ट के साथ में लाइक फॉर एग्जांपल हल्क को लगा सकते हो। पीवीई के लिए ये वाला इफेक्ट कर दो, increase basic damage by 60%। बाकी इधर वाला इफेक्ट रहेगा guard break, recovery and HP वगैरह, तो ये पीवीपी के लिए काम करेगा, like 20% increase of max HP। तो भाई साहब मैक्स एचपी इंक्रीज होगा इसका, रिकवरी भी मिलेगा 10% का, तो मतलब खतरनाक CTP है भाई, स्पेशली फॉर हाइब्रिड कैरेक्टर। तो यस गाइज, यहाँ पे आप कर सकते हो। बाकी अगर आप ब्रिलियंट बना लेते हो तो भाई साहब तबाही। यहाँ पे देखो आपका कैरेक्टर वन शॉट होगा ही नहीं, क्योंकि decrease damage receive by 100%, मतलब एडम वॉरलॉक हो या फिर वुल्वरीन हो, कोई भी आपको वन शॉट कर ही नहीं सकता एक बार के लिए। बट जैसे जैसे आपका टाइम जाता रहेगा, मतलब यहाँ पे डिक्रीज होता रहेगा इसका इफेक्ट, और ये इफेक्ट डिक्रीज होगा अप टू 80% डैमेज रिडक्शन खत्म हो जाएगा, मतलब 20% का ही बचेगा। बट शुरू में आपको मिलेगा 100% का डैमेज रिडक्शन। तो भाई साहब जो लोग ब्रिलियंट बना लेंगे उनका तो मतलब पीवीपी में तबाही मचा देंगे यार, और पीवीई में भी आप तबाही मचा सकते हो, increase basic damage by 90%। तो अब बात कर लेते हैं हम न्यू कॉमिक कार्ड कलेक्शन के बारे में, कॉमिक कार्ड्स के बारे में। तो गाइज हमको 5 कार्ड मिल रहा है जहां से आपको मिलेगा physical attack, energy attack, cool down, ignore defence and max HP main effect में, लाइक यहाँ पे ऊपर ऊपर, ठीक है। यहाँ पे मैं एक कार्ड आपको दिखाता हूँ, बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो सारे के सारे कार्ड। एनर्जी अटैक 11% का मिल रहा है, और नीचे देखो additional pierce damage increase by 1.5%, मतलब अगर आपके पास ये पांचों के पांचों कार्ड हो जाते हैं तो 7.5% का पियर्स मिल जाएगा आपको बिना रिफोर्ज किए। ये नॉर्मल कार्ड है, प्रीमियम कार्ड नहीं है, एकदम आराम से आप लगा सकते हो इस कार्ड को, और आपको 7.5% का पियर्स मिल जाएगा बिना झंझट के, बिना एक क्रिस्टल स्पेंड किए, बिना दूसरा प्रीमियम कार्ड इन्वेस्ट किए।
मतलब कुछ नहीं करना है यार आपको, ना क्राफ्ट कंबाइन करना है ना क्राफ्ट करना है, कुछ भी झंझट खत्म, सब क्रिस्टल भी नहीं देना है, सीधा सीधा आपको साढ़े सात परसेंट का पियर्स मिलेगा। बट गाइज यहाँ पे लेकिन किंतु परंतु वाली बात है, ये कार्ड आपको इजीली नहीं मिलेगा, ये कार्ड आपको मिलेगा स्टोर से गैम्बल करके, जैसे मिलता है हमको मॉन्स्टर अनलीज वाला पूरा का पूरा कार्ड। तो यस आपको थोड़ा सा क्रिस्टल देना पड़ेगा, तो यस आपको यहाँ पे क्रिस्टल लगाना पड़ेगा। और बेस्ट मौका है अभी से, अगर आप बनाना चाहते हो ये सारे के सारे कार्ड लेना चाहते हो तो क्रिस्टल सेव करो, ब्लैक फ्राइडे आने वाला है, गैम्बल कर लेना, क्या पता आपको ये मिल जाए। मतलब इतना तो करना पड़ेगा ही भाई, ठीक है, क्रिस्टल तो देना ही पड़ेगा। एकदम से अगर आप चाहते हो सब कुछ फ्री में मिल जाए तो ऐसा तो नहीं होने वाला marvel future fight में। मतलब इतना दे रहे हैं भाई, ये कम नहीं है, यही बहुत है भाई, यही बहुत है, बहुत कुछ बचेगा, प्रीमियम कार्ड बचेगा आपका। कितना ज़्यादा क्रिस्टल लग जाता है भाई क्राफ्ट कंबाइन करने में, और पता नहीं कब आएगा, पियर्स आएगा भी या नहीं आएगा, ब्लू स्टार आता ही नहीं है। <laughs> तो यस कम से कम साढ़े सात परसेंट का तुरंत तो मिल ही जाएगा अगर आपके पास ये सारे के सारे पांचों कार्ड आ जाते हैं। और गाइज आर्टिफैक्ट में बात कर लेते हैं तो हाँ ये केबल, स्ट्राइफ एंड उसके बाद में डोमिनो का, और बाकी के जो आर्टिफैक्ट हैं इसको आप स्किप कर सकते हो, लाइक वार पाथ कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इस आर्टिफैक्ट का। और ओमेगा रेड, भाई सब क्या ही चूतिया बना दिया है इसको, तो इसका भी कोई ज़रूरत नहीं है लेने का। आप देख लो आपको कौन सा चाहिए। लाइक अगर आप पीवीपी में ज़्यादा फोकस करके खेलना चाहते हो तो आप डोमिनो का ले सकते हो, अगर आप केबल को टीयर फोर करना चाहते हो तो केबल का ले सकते हो। बाकी अगर आपको रिकवरी चाहिए तो स्ट्राइफ का ले सकते हो। स्ट्राइफ का आर्टिफैक्ट एडम वॉरलॉक के आर्टिफैक्ट के जैसा ही है, two point five percent off recovery मिलेगा आपको, ठीक है। तो यस आप यहाँ पे चूज करके ले सकते हो, इवेंट में आएगा, ठीक है, वो जो वहाँ से मिलता है ना आर्टिफैक्ट सेलेक्टर, वहाँ से आएगा, फोर स्टार का मिल जाएगा आपको। और गाइज यहाँ पे न्यू फ्यूचर पास है तो इसमें कुछ खास नहीं है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो आइकॉन है, ये सारे के सारे आइकॉन आ रहे हैं। और हाँ गाइज न्यू यूनिफॉर्म कलेक्शन भी आ गया है, मतलब ये अपडेट यहीं पे the end हो गया है। डेडपूल का उम्मीद छोड़ देना, अब डेडपूल नहीं आने वाला मिड मंथ में। तो हो सकता है मिड मंथ में डॉक्टर स्ट्रेंज आ जाए टीयर फोर, या फिर निक फ्यूरी का अपडेट भी आ सकता है। तो देखेंगे मिड मंथ में क्या होगा, बट इस अपडेट का काम यहीं तक था, खत्म हो गया। अब कोई म्यूटेंट अपडेट नहीं आने वाला, म्यूटेंट कैरेक्टर नहीं आने वाला है। बाकी अदर इंप्रूवमेंट भी हुआ है, बट इन्होंने केंग को बफ नहीं किया है। रीजन ये है कि केंग के लिए वो CTP आया है। भाई साहब ये जो CTP बनाया है ना इन्होंने, स्पेशली फॉर केंग के लिए ही बनाया। अब ये वाला CTP जब मिल जाएगा तो हम केंग को देके देखेंगे कितना अच्छा काम करता है। तो यस गाइज इतना ही है इस अपडेट समरी वाले वीडियो में। बाकी अगर आपको डिटेल में देखना है तो लाइव स्ट्रीम चेक कर सकते हो। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए टेक केयर।